जाईका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करेंगे जट पट कुछी मिन्टों में आसानी से बनने वाली छास वाले आलू की सबजी की रेसिपी तो चलिए सुरू करते हैं आलू की सबजी को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक टेन में दो तेबल्सपून तेल गरम कर लिया है तेल गरम होने के बाद हम इसमें macht जी्रा और दो चुटकी हिंग एट कर देंगे जीरे के चठकने के बाद हम इसमें एट कर देंगे उबले हुए आलू तो हमने यहाँ पर तीन मीडियम साइस के उबले हुए आलू लिये हैं और इन आलू को उबालने के बाद हमने इनको छील कर इस तरह से क्यूब्स में काट लिया है अब हम गेस की फ्लेम को हाई रखेंगे और आलू को तेल में दो मिनिट के लिए फ्राइ कर लेंगे जब तक कि आलू पर एक क्रिस्पी लेयर ना बन जाए घर पर कोई सबजी ना हो और कुछ समझ में ना आए कि आज क्या बनाया जाए तो आलू और छास के कॉंबिनेशन से बनने वाली इस मज़ेदार सी सबजी को आप ज़रूर ट्राइ कीजिएगा उमीद है आपको यह रेसिपी बहुत पसंद आएगी तो यहां पर आप देख सकते हैं के आलू पर एक क्रिस्पी लेयर ना आ जाए तब तक हमने इसे हाई फ्लेम पर दो मिनिट तक तेल में अच्छे से फ्राइग कर लिया है और अब हम गेस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें कुछ सुखे मसाले एट करेंगे सुखे मसालों में हमनें यहां पर लिया है एक चोत्फाई टीसपून हल्दी पावडर 3ας4 टीसपून यानि की पोना टीसपून धनिया पावडर एक तीज़पून लालमिश पाउडर और स्वाद अनुसा नमक या फिर हाफ तीज़पून नमक इन मसालों को हम आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसालों का कच्छापन दूर होने तक हम इनको लोफ लेंपर 3-4 मिनिट तक आलू के साथ भूल लेंगे तो मसालों का कच्छापन दूर होने तक हमने लोफ लेंपर इसे 2-3 मिनिट के लिए पका लिया है और अब हम इसमें 6 सेट करेंगे तो हमने यहाँ पर एक कप छास ली है इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इस सबजी को लो फ्लेम पर सिफ पांच मिनिट के लिए पकाएंगे क्योंकि आलू ओल्रेडी उबले हुए हैं तो हमें सबजी को ज्यादा देर तक नहीं पकाना जब तक सबजी में गाढ़ा पन ना आ जाए तब तक हम इसे पकाएंगे तो छास एट करने के बाद हमने सबजी को लो फ्लेम पर पांच मिनिट के लिए और पका लिया है तो यहाँ पर हमारे छास वाले आलू की सबजी बनकर बिल्कुल तयार है अब हम गेस की फ्लेम को ओफ कर देंगे और इसमें एट करेंगे एक टीस्पून भूनी हुई कसूरी मेथी हाथ की मदद से क्रस करते हुए हम इसमें एक टीस्पून भूनी हुई कसूरी मेथी एट कर देंगे और इसी के साथ हम इस सब्जी को हरे धन्ये से गानेश करेंगे और हमारी सब्जी सव करने के लिए बिल्कुल तयार है जट से बनने वाली आलू की इस इंस्टन्ट सब्जी की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर नए है तो मेरी आपसे हमबल रिक्वेश्ट है के एसी ही आसान, सिंपल, यूनिक रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ और रेसिपी ट्राइब करने के बाद कॉमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरिंस जरूर से सेर करें फिर मिलेंगे जाइका इंडिया का यूट्यूब चैनल पर एक नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई